एक समय की बात है, एक अनोखे भारतीय गांव धौलपुर में एक प्रेमी जोड़ा राधा और राघव रहते थे। वे एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे और हर साल करवा चौथ का पवित्र त्योहार मनाते थे। करवा चौथ से कुछ दिन पहले राधा त्योहार की तैयारी शुरू कर देती है। वह सबसे सुंदर साड़ी चुनती है, खुद को जटिल आभूषणों से सजाती है और उसकी सहेलियां उसके हाथों पर मेहंदी डिजाइन लगाने में उसकी मदद करती हैं। जैसे ही सूर्य अस्त होता है, चंद्रमा निकलने के बाद राधा अपना व्रत शुरू करती है। वह छलनी से चांद को देखती है और फिर अपने पति राघव को। राघव प्यार से उसे पानी देता है, जिसे वह दिन भर का उपवास शुरू करने से पहले पीती है। शाम को राधा और अन्य महिलाएं करवा चौथ पूजा के लिए इकट्ठा होती हैं। वे चंद्रमा को अर्घ्य देती हैं और अपने पतियों की सलामती और लंबी उम्र के लिए आशीर्वाद मांगती है। जैसे ही दिन रात में बदल जाता है, राधा और राघव अपनी छत पर बैठकर चंद्रोदय को देखते हैं, बेसब्री से चंद्रमा के निकलने का इंतजार करते हैं ताकि राधा अपना व्रत तोड़ सके। एक बार चंद्रमा निकलने के बाद राघव राधा को भोजन का पहला टुकड़ा खिलाता है और उसे एक गिलास पानी देता है, जिससे उसका व्रत टूट जाता है। इस हार्दिक क्षण में एक दूसरे के प्रति उनका प्यार और समर्पण स्पष्ट है। व्रत तोड़ने के बाद राधा और राघव उपहारों का आदान प्रदान करते हैं, भोजन साझा करते हैं और अपने प्यार के बंधन को मजबूत करते हुए एक साथ गुणवत्तापूर्ण समय बिताते हैं। कहानी राधा और राघव द्वारा एक कोमल क्षण साझा करने, चंद्रमा को एक साथ देखने के साथ समाप्त होती है। उनका प्यार पहले से कहीं अधिक मजबूत हो गया है।